Hello, we are live now.
को भी हुजूर बना देता है। वक्त की कदर करना सीख ले ऐ बंदे।
वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त फकीर को भी हुजूर बना देता है। वक्त की कदर करना सीख ले आए बंदे, क्योंकि वक्त ही है जो कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar यदुवंशी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVRstudy में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही है। जिंदगी में कितनी भी मुश्किलें आ जाएं, कभी हार नहीं मानना चाहिए। वक्त सबका बदलता है। कहते हैं ना, एक दिन कुत्ते का भी सही वक्त आता है, हम लोग तो इंसान हैं। चलिए बात करते हैं फिलहाल पढ़ाई की। अगर आपको भी math नहीं आती है और math नहीं आने वाली बीमारी आपको भी है, तो आप बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म पे आ चुके हैं। इस क्लास को अगर आप अगले आधे घंटे तक देखेंगे तो आज से आपको यकीन हो जाएगा कि आप math सीख सकते हैं। पहले मैं कुछ छात्रों के नाम बोलूंगा जो स्टार्टिंग में जुड़े हैं, क्योंकि उनके दिल से बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है कि मेरा नाम बोला जाए। सुषमा निषाद, हरीश रावत, राम प्रताप रमन, जर्रार अहमद, मंजू पाल, सीतू यादव, प्रियंका सिंह, अंकित BSF, Alok Kumar, mister Jeet boy, Neha, Rajesh, Sushma, Neelam, music and मस्ती, ये नाम है सब जो मैं बोल रहा हूं, घबराना नहीं। अनिल, ऋतिक प्रजापति, पंडित गोपाल जी, रोहित विश्वकर्मा जी, सचिन, सौम्या, मधु, अमित। आ, देखिए कुछ कमेंट्स मुझे काफ़ी फास्ट निकलते हुए दिख रहे हैं तो मैं नहीं बोल पा रहा हूं। जिनके नाम हमारे सामने पड़ रहे हैं उनका मैं देख रहा हूं, ठीक है। उम्मीद है आप सभी आ गए, सब कुछ अच्छा है तो एक बार यस बोल दीजिए और हंड्रेड बच्चे हो जाएं फिर हम शुरू करते हैं। क्लास शुरू होने पर दो चार सेकंड दस सेकंड लगता है, दो मिनट बच्चों को जुड़ने में। हम्म, बीच बीच में मैं सबके नाम लेता रहूँगा। अर्पिता भी जुड़ चुकी है, लक्ष्मी, करिश्मा राज। आइए टॉपिक पे कुछ काम की भी बात कर लेते हैं, ये सब बातें तो होती रहेंगी, आप लोग तो अपने दिल में बसे हैं। आइए, लाइव नंबर 16 है हमारा, इस समय टॉपिक चल रहा है वर्गमूल, स्क्वायर रूट। देखिए एक बात तो अपने दिल में बसा लीजिए, हाँ बिल्कुल दिल में बसा लीजिए, एकदम लॉक करके रख लीजिए कि math अगर आपको नहीं आती है तो हम आपको सिखाएंगे, ये हमारी पूरी गारंटी है, हंड्रेड परसेंट, एक सौ दस परसेंट। लेकिन झाड़ फूंक नहीं करते हम, टोना टोटका वाला काम नहीं होता है, पढ़ना पड़ेगा आपको, मेहनत करनी पड़ेगी। आइए छोटी छोटी बातें आप जान चुके हैं। वर्गमूल में मैंने दो तरीका बताया था, भाग विधि और गुणनखंड विधि, दोनों विधि आपको पता है। ये विधि अक्सर लोग प्रयोग करते हैं, ये सीधे साधे लोगों के लिए, जैसे होता नहीं कोई चीज, मतलब जैसे आपने देखा है, मैं कैसा एग्जांपल बताऊं, जैसे मान लीजिए छोटा सा बचवा है, उसको बुखार उखार हो गया है, तो जो छोटे बच्चे में भी जो सीधे साधे होते हैं वो प्यार से दवाई पी लेते हैं। हम्म अगर मम्मी दूध दूध भी पिला रही है चम्मच से तो आराम से पी लेते हैं। कुछ हमारे जैसे उदंड टाइप के होते हैं तो उनका एक लोग पैर पकड़ते हैं, एक लोग हाथ पकड़ते हैं, एक लोग नाक दबाते हैं, तब दूध पीते हैं। मम्मी बताती पहले हमारे साथ ऐसा होता था, तो एक लोग हमारा नाक पकड़ते थे, एक लोग हाथ, एक पैर लोग पैर, तब दूध पीते थे। तो मतलब दोनों अलग अलग तरीका हुआ ना, एक तो नॉर्मल वाला हुआ जो पी लेते हैं, एक तो उनके लिए हुआ जो नहीं पी रहे उनके लिए तीन लोग लग रहे हैं। आपने देखा होगा छोटे बच्चों के जब बाल कटाने जाते हैं तो वहां भी दो तीन लोग लगते हैं, ऐसा होता है ना। तो ये एक ही के लिए अलग अलग तरीके हैं। तो वैसे इसमें क्या है, जो सीधे साधे नंबर होते हैं उनको गुणनखंड विधि से किया जा सकता है, लेकिन जो खतरनाक होते हैं उनको भाग विधि का प्रयोग करते हैं। देखो जैसे अगर मैं पांच का वर्गमूल बोलूं तो आप नहीं कर सकते आसानी से, पच्चीस का आप कर लोगे।
समझ रहे हो? कर लेते हो ना? तो ये चीज मैं बता चुका हूं, आज मैं भाग विधि से वर्गमूल बताऊंगा एकदम शुरू से, ठीक है? बात डन। अक्सर आपने अगर हाई स्कूल में पढ़ा होगा, नाइन टेन में पढ़ा होगा, तो कहते हैं कि अंडर रूट दो का जो मान है वो 1.714 ऐसे समथिंग कुछ भी 1.141 होता है, ऐसे कुछ ना, ऐसे कुछ होता है ना। इसको कहते हैं याद कर लो। हम्म तो मेरे भाई मेरे बाबू, आपको याद कुछ नहीं करना है, कैसे क्या होता है वो सब मैं आज आपके सामने खोल के रख दूंगा, पूरा सीक्रेट बात। देखिए यहां पर मैं बराबर बराबर डोज देता हूं मात्रा में, समझ रहे हो? हमारे सामने जो लोग हैं उनको मैथ नहीं आती, मैं इस उद्देश्य से पढ़ाता हूं। आइए, भाग विधि से वर्गमूल। जैसे अगर मैं एक फर्स्ट क्वेश्चन ले लेता हूं, बहुत ही छोटा, 16। देखो भाई ये गुणनखंड विधि है ना, समझते चलना। गुणनखंड विधि, भाग विधि में कुछ ऐसे होता है, आ, इसमें कुछ अलग तरह कहानी होती है, ऐसे लिखा जाता है। फैक्टर करते समय ऊपर लिखते हैं, भाग विधि में नीचे लिखते हैं। दोनों विधि में कंपेयर करके दिखाऊंगा, समझना मगर प्यार से। आइए सबसे पहले दो से भाग करो 16 में तो 8 बार जाएगा, आपको सबको पता है। दो से भाग करोगे, ये फैक्टर मैं बता चुका हूं गुणनखंड कैसे होता है, ये तुम सब जानते हो, जानते हो ना हो चाचा लोग? तो अंडर रूट सोलह बराबर इसको लिखा जा सकता है, इनके दो दो के पेयर बनाते हैं, जोड़ा। आपने देखा होगा शादी विवाह में दो दो के जोड़ा बनते हैं ना, ऐसा तो कहीं नहीं देखे हो कि दो लड़की एक लड़का की शादी हो या दो लड़का एक लड़की की, एक एक रहते हैं ना। हाँ दोनों लड़की हो सकती हैं, कोर्ट भी मान चुका है समान जेंडर में शादी हो सकती है, दोनों लड़के भी हो सकते हैं, लेकिन होंगे दो ही, तीन नहीं होंगे। तो यहाँ पे क्या पेयर दो दो के बनेंगे, एक इसमें से निकलेगा, एक इसमें से, ये चार हो गया।
ये गुणनखंड विधि हो गया। भाग विधि में इधर आइए, हल्का शुक्ला, पूजा यादव, तौहीद, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, थोड़ा सा आपको बुद्धि का प्रयोग ज्यादा करना पड़ेगा। और जब भगवान जी बुद्धि बांट रहे थे तो जो लोग बाथरूम चले गए थे वो लोग थोड़ा कम समझ पाएंगे। बुरा नहीं मानना, ऐसे सोचना। कितने लोग भाई गए थे? सब लोग लिए हो ना? चलो एक ऐसी नंबर लेते हैं इसमें जो जिसका वर्ग करने पर इस नंबर के बराबर आ जाए या इसके लगभग में आ जाए, वही नंबर लेते हैं। ठीक है, तो कोई ऐसा नंबर है जिसका वर्ग करने पर 16 आ जाए या 16 के आसपास आ जाए? हाँ सिंपल है, इसीलिए मैं तुम्हें पहले वर्ग और घन याद करा चुका हूं। तो मेरे भाई पहले क्या लोगे, फोर, फोर का वर्ग इसमें ऐसे लिखते हैं, तो ऊपर भी वही नंबर लिखोगे। ये कितना हो गया 16, इसको घटाओगे जीरो से फल आया। उसके बाद इसको जोड़ देते हैं, लेकिन यहां पर इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता क्योंकि बहुत सिंपल क्वेश्चन था। तो ऊपर जो जाता है वो आंसर हो जाता है, आंसर हो गया। इसमें थोड़ा बुद्धि लगानी पड़ती है। ये आपको तब समझ में आएगा जब आप किसी ऐसी संख्या का वर्गमूल भाग विधि से करोगे जो पूर्ण वर्ग नहीं है।
तो ऊपर जो जाता है वो आंसर हो जाता है, आंसर हो गया।
तो जो संख्या पूर्ण वर्ग है उसका निकालने पर आपको मजा नहीं आएगा। आइए अब हम किस संख्या का वर्गमूल करें, कुछ बताओगे आप लोग? कोई बताएगा किस संख्या का निकाल के दिखाएं? जैसे 3 का वर्गमूल, 2 का वर्गमूल। हम्म, चलो आप में से कोई नंबर बताओगे किसका निकालूं जो आसान ना हो? अगर गुणनखंड विधि को हम P माने और भाग विधि को Q माने तो दोनों में कौन विधि ज्यादा अच्छी लगी? कहो चाचा लोग। कोई 7 बता रहा है, कोई 29 बता रहा है, कोई कुछ भी बता रहा है, ठीक है। स्टडी चैनल वाले को ब्लॉक करो तुरंत, फट से करो इनको। ये ध्यान आकर्षित करने के लिए अंड बंड कमेंट करते हैं, इनको करो ब्लॉक करो, हटाओ इन्हें।
देखिए, अब हम दो का वर्गमूल करेंगे, ठीक है? दो का वर्गमूल दशमलव के दो अंक तक। सुनना, कैसे करते हैं, देखो। भाई, मेरे भैया, अगर कोई नंबर ऐसा है जो परफेक्ट स्क्वायर है, पूर्ण वर्ग है, जैसे 16 हो गया 25 हो गया 36 हो गया 144 हो गया 169 हो गया 324 हो गया 400 हो गया, इनका वर्गमूल बहुत आसान है, क्योंकि तुम्हें याद है 18 का स्क्वायर 324 होता है 17 का स्क्वायर दो सौ नवासी होता है, तेरह का स्क्वायर तुम्हें पता है एक सौ उनहत्तर होता है, ग्यारह का एक सौ इक्कीस होता है। लेकिन लेकिन किसी भी नंबर का स्क्वायर दो नहीं होता है, किसी भी संख्या का स्क्वायर दो नहीं होता है, होता है? जैसे दो का स्क्वायर चार होता है ना, तीन का स्क्वायर नौ होता है ना, वैसे कोई संख्या है जिसका स्क्वायर दो होता है? नहीं होता ना। कोई ऐसी संख्या है जिसका स्क्वायर पांच होता है? नहीं होता ना। तो भाग विधि में हम उसी संख्या का वर्गमूल करते हैं जिसका स्क्वायर नहीं मिलता परफेक्ट तरीके से। आ, कमेंट वाले को हटाओ, ये डिस्टर्ब कर रहे हैं। चलो देखो, दशमलव के दो अंक तक ले जाना है, तो यहां पर एक काम करते हैं, पहले वो नंबर लिखते हैं, फिर दशमलव लगाते हैं, फिर हम अपने मन से खुशी से जितना चाहें उतना जीरो बढ़ा लेते हैं। मतलब ये तुम्हारी इच्छा पे निर्भर करता है कितना जीरो बढ़ाओगे। जोड़ा में बढ़ाना, अकेले नहीं, जोड़ा में, अकेले बोरिंग हो जाता है, पेयर में ही जीरो बढ़ाते हैं। ऐसे देखो, एक दो, दो अंक तक ले जाना है दशमलव के बाद। जैसे इसका आंसर आएगा तो 1.14 इतना, इसका मतलब है दशमलव के दो अंक तक। अगर तीन अंक तक बोलूं 1.141 वगैरह वगैरह कुछ भी, हम्म, अगर ये पांच अंक तक बोलेगा यहां पर तो दो तीन, मतलब ये ये अंक उतना होना चाहिए जितना यहां पे पूछा गया है। हम्म, तो जितने अंक तक आपको ले जाना है यहां पर आप उतना जीरो बढ़ा, मतलब जोड़ा बनाओगे। हम तीन अंक तक ले जाने वाले हैं तो हम तीन जोड़ा बनाएंगे, ठीक है। आइए, अब मैं कमेंट नहीं देख रहा हूं, जब तक क्वेश्चन नहीं हो जाएगा मैं बोलूंगा नहीं किसी का नाम।
चलो भाई ईमानदारी से देखना मगर प्यार से। अब मुझे एक बात बताओ, एक बात बताओ तुम, कोई ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर करने पर दो आ जाए या दो के करीब आ जाए? दो, वन के बाद तो जस्ट आ जाता है। कोई ऐसा नंबर है नहीं कि जिसका स्क्वायर टू हो जाए, जैसे टू का स्क्वायर फोर हो जाता है, हाँ, नाइन के लिए तीन है, तीन का स्क्वायर नौ हो जाता है, सोलह के लिए चार है, चार का स्क्वायर सोलह हो जाता है, लेकिन दो के लिए ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ है। तो वन एक ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर इसके लगभग करीब आ जाता है। इसको भी जोड़ा में ही लिखते हैं, स्टार्टिंग में एक एक गिनती जोड़ा बनाते हैं, ठीक है, मतलब पीछे से दो दो अंक का बनाते हैं, लास्ट में अगर एक बच गया तो एक अंक का जोड़ा बना देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जैसे जिन लोग की शादी सही अवस्था में नहीं होती है, जब तीस चालीस साल के लगभग में होती है, तो जो भी मिल जाता है टेढ़ मेढ़ सबसे हो जाती है। जैसे होता नहीं, जो ठंडियों के कपड़े दिसंबर जनवरी में नहीं बिके वो फरवरी मार्च में जा करके सत्तर परसेंट डिस्काउंट पे बिक जाते हैं। अब देखो वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन, ये घटाओगे वन आ जाएगा, ठीक है। यहां पर क्या होता है मेरे भाई, ये जुड़ता है, ऐड होता है, इनको जोड़ोगे तो दो हो जाएगा। यहां पर एक चीज का ख्याल रखा जाता है बेशक कि इधर साइड में एक गिनती लिखने की जगह होनी चाहिए, इधर एक गिनती लिखने की जगह होनी चाहिए, इसको यहां चिपका के नहीं लिखोगे लाइन में, और इसको इसमें घटाते हैं, जितने का स्क्वायर किए हैं उसको ऊपर भी लिखते हैं, ठीक है, हो गया, डन डन। अब ऊपर से क्या करेंगे, एक जोड़ा यहां नीचे उतारेंगे जीरो वाला, लेकिन जोड़ा आपने उतारा, जोड़ा दशमलव के बाद है, दशमलव के बाद है, इसलिए यहाँ दशमलव बढ़ाओगे। अब मेरे भाई यहां पर ध्यान रखना, थोड़ा सा समझना मगर प्यार से। मैंने बताया कि जो लोग भगवान बुद्धि बांट रहे थे, बाथरूम चले गए थे, उन लोग को थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा ज्यादा। मेरे बात को बुरा नहीं मानना, मैं क्या कहना चाहता हूं, उनको ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। देखो अगर वन बार हम ले जाएंगे तो ये ऐसे बनेगा, ये बाथरूम वाली घटना मैं विस्तार से बताऊंगा बाद में, अभी लुक रहना, जाना नहीं। देखो सुनो, वन बार ले जाने का मतलब इक्कीस आएगा, ठीक है। दो बार ले जाने का मतलब है मेरे भाई ऐसे जाता है, फोर्टी फोर आएगा, यानी इसका इसमें गुणा होता है।
अब मुझे एक बात बताओ, एक बात बताओ तुम कि इसमें कितनी बार ले जाऊँ कि इतना आ जाए या इसके लगभग में आ जाए? अनुज पाल, सैंडी, मनीष चौहान, अर्पिता, विकास, बोलो कितने बार? देखो सुनो, इसमें एक जुगाड़ ये होता है कि इसको हम ट्राई करते हैं लगभग, जैसे जो पहला गिनती दो है ना, वो स्टार्टिंग में जो दस है उसमें इसका भाग कितनी बार जाएगा? तो आप देखो पाँच बार जा रहा है, पाँच बार जा रहा है ना, दो का भाग दस में पाँच बार जा रहा है, तो हम पाँच बार ट्राई करेंगे ऐसे। पाँच बार का मतलब ऐसे बनेगा, पाँच बार ज्यादा हो रहा है तो पक्का चार बार जाएगा, तो चार बार ले जाओ, चार चौका सोलह, चार दूना आठ एक नौ। इनको जोड़िए, ध्यान रहे इधर साइड सटा के नहीं लिखना है, इधर एक जगह छोड़ के रखना है, तो चार चार आठ इधर ऐसे लिखना है, इसको दो घटाओ फोर आया, ऊपर से एक जोड़ा मैंने उतार लिया, दूसरा जोड़ा उतारो। अब दो का भाग चार में कितनी बार जाएगा? दो बार जाएगा ना। हम्म तो देखो समझो अट्ठाईस ना, अगर हम एक बार भाग ले जाएँगे तो दो सौ इक्यासी आएगा मेरे भाई। हमें इतनी बार ले जाना है चार सौ के लगभग में आ जाए, ज्यादा ना जाए। तो एक बार ले जाने पे टू एट्टी बना रहा है, दो बार ट्राई कर लो, दो बार जाएगा तो ऐसे दो दूना चार, दो अठे सोलह, हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, दूना ज्यादा हो जा रहा है, वन टाइम जाएगा, दो बार ले जाने पे देखो काफी ज्यादा हो जा रहा है चार सौ से। तो वन बार ले जाओगे, ऊपर भी लिखोगे, यहाँ भी वन लिखोगे, यहाँ भी लिखोगे, बात पक्की। इनको घटाओ, नौ आया, नौ में से आठ गया एक, तीन में से दो गया एक। इनको जोड़िए, इधर साइड एक जगह छोड़ के लिखना, इधर एक एक दो। अब कितनी बार जाएगा? ए चच्चा लोग, एक जोड़ा हिया उतारे रहा ना, एक जोड़ा हिया ना, एक जोड़ा बचा हुआ है, इनको भी उतारिए, क्योंकि ये दो सौ बयासी एक सौ उन्नीस से ज्यादा है, मतलब ये शेषफल है, ये भाजक है, ज्यादा है, तो यहाँ पे एक जोड़ा उतार लोगे तो ये अब ज्यादा हो गया। कुछ मजा आ रहा है कि नहीं? बहुत अच्छे से नहीं समझ में आएगा, क्योंकि ये math है, जिनको नहीं आता है उन्हें थोड़ा ज्यादा अभ्यास की जरूरत है। अगर वो आएँगे भागेंगे तो भागते रहेंगे लाइफ टाइम।
ये खतरनाक नंबर का वर्गमूल है, जिनका वर्गमूल नहीं निकलता आसानी से। देखो मेरे भाई, अब वन बार अगर तुम ले जाओगे तो दो सौ बयासी है ना, तरीका पहले बता चुका हूँ, वन बार ले जाओगे तो ये ऐसे जाएगा, अट्ठाईस इक्कीस आएगा, जबकि ये काफी लंबा चौड़ा लग रहा है, ग्यारह हजार नौ सौ है, काफी ज्यादा है, वो दो हजार ही आ रहा है। अब ट्राई करो कि तुम दो का भाग दस में कितनी बार जाएगा, ग्यारह में, दो का ग्यारह में पांच बार जाएगा, तो हम एक काम करेंगे, यहाँ पांच बार ट्राई करो, पांच बार ट्राई करो, तो पचम पच्चीस, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव का फाइव करिए आया टू, और फाइव टू जा टेन, टू ट्वेल्व का टू, सही जा रहा है ना, करिए आया वन, फाइव एट जा फोर्टी, वन फोर्टी वन का वन फोर आया, और फाइव टू जा टेन, है कौन मुसीबत आ गई, सुनाई पड़ रहा है आपको, चिल्ला रहा कौन, बहुत तेज तेज बिल्ली है, डिस्टर्ब कर देते हैं लोग। देखो ये चौदह हजार एक सौ पच्चीस आ रहा है, ये सिर्फ ग्यारह हजार नौ सौ है ना, तो मतलब जाएगा कि नहीं पांच बार, मुझे लग रहा है ज्यादा है, बोलो ज्यादा है कि नहीं, बोलो भाई ज्यादा जा रहा है ना ये कि नहीं, बोलो एक बार। ये ग्यारह हजार है, ये चौदह हजार हो जा रहा है, तो चार बार जाएगा, कितनी बार जाएगा, फोर टाइम। ये दो सौ बयासी है, चार बार जाएगा, चार बार जाएगा, फोर टाइम। चलो देखो फोर बार जाएगा, तो चार चौक सोलह हासिल एक, चार दूना आठ एक नौ, चार अठे बत्तीस, हासिल तीन, चार दूना आठ तीन ग्यारह, ग्यारह हजार दो सौ छियानवे, ग्यारह हजार नौ सौ है। बहुत अच्छा परफेक्ट बैठ रहा है ये का भाई। अब नीचे चाहे कुछ लिखो चाहे नहीं, मैं तीन बार ले जाना चाहे, मतलब तीन अंक तक ले जाना था, इनको घटाओ या ना घटाओ कुछ भी करो छोड़ दो चाहे, तीन अंक तक हमें ले जाना था, यानी हम कह सकते हैं अंडर रूट दो बराबर वन पॉइंट फोर वन फोर होता है। रटना नहीं है, ये आता कैसे है देख लिया ना।
अच्छा एक बात बताओ, इसके पहले कितने लोगों को यह मान याद था कि रूट दो का मान इतना होता है लेकिन कैसे आता ये नहीं पता था? कितने लोग ऐसे हैं जिनको ये पता था कैसे करते हैं ईमानदारी से, जिनको पहला ऑप्शन कि उन्हें ये पता था, याद था, लेकिन ये चीज नहीं पता था तरीका, वो लोग सी लिख के कमेंट करेंगे, सी। और जो ये सब झंझट करना जानते थे पहले से ऑलरेडी, वो डी लिख के कमेंट करेंगे, ईमानदारी से, झूठ नहीं बोलना। कम समय में पूरा मैथ के लिए PVR study ऐप Download करके आप जल्दी से जल्दी इनरोल करें, इसका स्क्रीनशॉट करिए। रिया ठाकुर, विशाल जी जानते थे ये लोग, बाकी तौहीद, संदीप, पूजा, ये सब लोग थोड़ा कम जानते थे। चलो मिटाता हूं। तो जो लोगों को पता है वो रूट तीन का बताओ करके हो। चलो रूट तीन का आप लोग ऐसे करिए, रूट पांच का करिए, सात का करिए, सब करिए। चलिए करके दिखाओ एक बार, कैसे होगा, एक बार करके दिखाओ। क्लास का टाइम प्रत्येक रात नौ बजे से होता है, डेली रात नौ बजे से बिल्कुल फ्री क्लास होती है यूट्यूब पर। अगर आप कम समय में सीखना चाहते हैं तो PVR study ऐप में सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, बाकी यूट्यूब पर फ्री देखते रहें, कुछ नहीं लगने वाला भैया। तो ज़्यादा नहीं आज मैं बताने वाला हूँ, एक और बता देता हूँ लगे हाथ। अंडर रूट तीन का दशमलव के तीन अंक तक इसको कर लेते हैं। इसको भी ऐसे ही लिखेंगे, दशमलव लगा के तीन अंक तक निकालना है तो तीन जोड़ा बना लो, दशमलव के बाद तीन जोड़ा बना लो ऐसे बस। नंबर नीचे स्क्रीन पर चल रहा वीडियो में, जो लोग कह रहे हैं नंबर कहाँ मिलेगा वो थोड़ा देखें स्क्रीन पर नीचे। अब ये बताओ कि कोई ऐसा गिनती जिसका वर्ग करें तो तीन या तीन के आसपास आ जाए, बोलो। जैसे कोई गिनती जिसका वर्ग करें तो सोलह या सोलह के आसपास आ जाए तो वो चार होता है।
कोई ऐसा गिनती जिसका वर्ग करें तो 25 या 25 के आसपास आ जाए तो वो पाँच होता है। होता है ना? तो ऐसे बताओ कोई गिनती जिसका वर्ग तीन या तीन के आसपास आ जाए, होता है क्या? अगर यही होता तो आज ये करने की नौबत काहे को आती? ऐसा नहीं होता ना। कोई बात नहीं है। समझिए। स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि जो बच्चे सीधे साधे दूध नहीं पीते हैं, उनको माताएँ बड़ी मशक्कत करके लेकिन पिलाती हैं। नकुना दबा के, हाथ दबा के, पैर दबा के लेकिन पिलाया जाता है। ऐसा हम लोग के ज़माने में होता था जो नब्बे के दशक के हैं, आज क्या होता मुझे नहीं पता। आज तो इंजेक्शन से दूध पिला देते होंगे, वो अलग बात है। सुनिए, ये दो का वर्ग करेंगे तो चार हो जाता है, नहीं होगा, वन का स्क्वायर करेंगे, इसके लगभग में आएगा। वन के स्क्वायर में लगभग में आएगा तो वन का स्क्वायर करोगे, वन, यहाँ पे वन, ये लाइन खींचेंगे, ऊपर वन, यहाँ पर भी वन आएगा। इनको सबट्रैक्ट करो तो दो आएगा, इनको जोड़ो, इधर साइड में जगह छोड़ के लिखना, बस। अब ऊपर से एक जोड़ा उतारेंगे, ये जोड़ा उतारा हमने दशमलव के बाद से, इसलिए यहाँ दशमलव भी बढ़ाएँगे। अब ये बताओ मुझे कि दो का भाग बीस में कितनी बार जाएगा? कोई बताए एनीवन? दो का भाग ट्वेंटी में कितनी बार जा सकता है? हम्म, समझो, अगर एक बार जाएगा, पहले बताया हूँ, तो यहाँ पर भी एक लिखते हैं, यहाँ पर भी ऐसे गुणा करते हैं, एक एक कम एक एक दूना दो। ये ऊँट के मुँह में जीरा साबित हो रहा है, ये दो सौ है, ये इक्कीस है, बहुत छोटा है, इसलिए ये एक बार नहीं ले जाएँगे। यहाँ गंदा करने के अलावा यहाँ करेंगे। समझना मेरे भाई, समझना मेरे बाबू, समझना। आओ, <clears throat> दो का भाग बीस में दस बार लगभग जा रहा है, तो यहाँ पर दस बार तो नहीं जाएगा, ये पक्का ज्यादा हो जाएगा। नौ बार रख के ट्राई कर लेते हैं, तो ऐसे बनेगा ये नाइन नाइन जा एट्टी वन, करिए आया एट, नाइन टू जा एटीन, एटीन में एट जब जोड़ोगे तो अठारह दो बीस छः छब्बीस, दो सौ इकसठ, ज्यादा होएगा। ये दो सौ था, दो सौ इकसठ हो जा रहा है। इसका मतलब नौ बार नहीं गया तो आठ बार तो पक्का जाएगा। कहते हैं कुछ एक्सपीरियंस दूसरे की गलतियों से भी मिल जाती है, जरूरी नहीं कि अपनी जिंदगी में की गई गलती से अनुभव मिले। पड़ोसी के घर में शादी में बारात गए हो, वहां कुछ लफड़ा हो गया तो तुम अपनी शादी में सावधान हो सकते हो कि ऐसा नहीं करना, नहीं ऐसा हो जाएगा। समझ रहे हो? तो वैसे नौ बार गया तो हमें अनुभव मिल गया कि लगभग ज्यादा हो रहा है, ये आठ बार जाएगा पक्का है। तो आठ अठाई चौसठ, एट एट जा सिक्सटी फोर का फोर कैरी आया सिक्स, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में सिक्स एड करोगे तब ए चचा ज्यादा हो जा रहा हो, बाईस हो रहा है, ज्यादा हो रहा है, सात बार जाएगा। सात बार भी ज्यादा हो जाएगा क्या? एक बार ट्राई करके देखो। सात सत्ता उनचास, सात दूना चौदह, चार अठारह, सही है। सेवन टाइम जाएगा, ऊपर भी सेवन। इनको जोड़ो, पहले गुणा कर लो, सात सत्ता उनचास, सात दूना चौदह, चार अठारह। इनको जोड़ेंगे, इधर एक जगह छोड़ के लिखना याद रहे, इसमें सटाना नहीं। इनको घटाओ, ग्यारह आया। कोई डाउट नहीं? ए भैया सुना, पहले पहले हम तीन में भाग ले गए थे, फिर हमने ये जोड़ा यहाँ उतार लिया है, इनका लाइन मिटा दो जिनका उतार लिया, इनके वही गजन हो रहा। अब ये जोड़ा उतारेंगे, इनका भी लाइन मिटा दो। तीन का भाग नौ ग्यारह में कितनी बार जाएगा? तीन का भाग ग्यारह में कितनी बार जाएगा? तीन बार लगभग। चलो तीन बार ट्राई करके देखता हूं, इनको मिटाओ। तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, हासिल एक, तीन त्रिका नौ एक दस। आ, मुझे पूरा उम्मीद है कि यही सही है, चार बार नहीं जाएगा। जिनको चार बार लग रहा है ट्राई कर लें, चार बार देखो। चार बार का मतलब ये ऐसे बनेगा, चार चौक सोलह हासिल एक, चार चौक सोलह एक सत्रह, चार तीन बारह एक तेरह। देखो ज्यादा हो गया, खूब सारा ज्यादा हो गया, ग्यारह सौ है वो तेरह सौ हो गया। तो तीन बार जाएगा तो यहाँ पे तीन, नीचे भी तीन, यहाँ पर भी तीन, क्योंकि यही तो मिल रहा है जो आंसर। हम्म एक हज़ार उनतीस। घटा के देखो इसमें कोई डाउट नहीं? ठीक है, डन। इनको घटाओ भाई, फटाफट तीन अंक तक ले जाना था। दस में से एक नौ गया, एक, और नौ में से दो गया, सात। इसमें से एक उधार दिया था ये, नौ बचा है। इसमें से एक उधार गया है, ज़ीरो बचा था मेरे भाई तो ज़ीरो ही बचेगा ना ये। अरे उनतीस है तो ज़ीरो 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 सब ज़ीरो हो जाएगा। इकहत्तर आएगा। इनको जोड़ेंगे, लाइन थोड़ा इधर को लाइए, जगह करिए इसमें। तीन तीन छः चार तीन, लैपटॉप बहुत कम चार्ज है, बंद होने वाला है। समझो, अब क्या होगा, ऊपर का एक जोड़ा और उतार लो। तीन का भाग इसमें कितना बार जाएगा? मुझे लगता है दो बार ले जाके देखो। आप में से ये बताओ कितनी बार जाएगा, एक बार ट्राई करो यार, जल्दी करो भाई, कुछ हेल्प कराओ आप लोग। कितना बार जाएगा वो फलाने लोग? काहे को मुन्न मारे पड़े हो, ऐसे लग रहा है भाग गई का? हाँ? अरे मतलब कुछ भी, इतना सीधे साधे काहे लग रहे हो? तीन चार छः, चलो तीन बार ट्राई करो। तीन त्रिका नौ, तीन छंग अठारह, हासिल एक, तीन चौक बारह, एक तेरह, हासिल एक, तीन त्रिका नौ, एक दस। ये दस हजार है, बड़ा लंबा हो जा रहा है यार ये तो। दो बार ट्राई करो। दो दूना चार, दो छंग बारह। ये कैसे हो रहा है मैं स्टार्टिंग में बता चुका हूं, जो अभी अभी आया उन्हें कम समझ में आ रहा होगा। ये चीज मैं विस्तार से बता चुका हूं शुरू में, अभी वीडियो थोड़ा पीछे करके देख लेना अगर नहीं देख रहे हो तो। दो दूना चार, दो छंग बारह, हासिल एक, दो चौका आठ, एक नौ, दो बार जाएगा। सबसे पहले ऊपर लिख दो दो। अब चाहे नीचे कुछ लिखो या ना लिखो, आंसर निकालना था तीन अंक तक पक्का हो गया, वन पॉइंट सेवन थ्री टू आएगा आंसर। नहीं तो यहाँ लिख ही लो, इनको घटाओ या ना घटाओ हो गया डन बस, लेकिन घटा देते हैं।
इसमें से एक उधार गया था तो ये सब अपना अपना हिसाब किए थे, ज़ीरो बचा है। दस में से नौ गया एक। चलो तो ये हो गया आपका भाग विधि से वर्गमूल। सभी को समझ में आया जिनको एक बार यस बोलेंगे, जिनको नहीं आया वो दिल से नो बोलेंगे। क्या कह रहे हो? आपको आया कुछ कि नहीं आया? आप पढ़ रहे हैं ज़ीरो लेवल से math. यकीन मानिए, अगर आपको math नहीं आती और इस वजह से आपका C TET, super TET, DELED, BEd, REET या यूपी tet के अलावा बिहार tet, झारखंड tet, कोई भी टीचर एग्ज़ाम परीक्षा है, नहीं निकल रही है। शादी वादी हो चुकी थी, इसी वजह से कैंसिल हो गई है। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड छोड़ के भाग चुके हैं, ज़िंदगी बड़ी मायूस हो चुकी है। तो PVRstudy आपके लिए आखिरी उम्मीद तो नहीं कहेंगे, लेकिन एक बड़ी उम्मीद है। एक बार जरूर आजमाएँ। चैनल पे बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, उन्हें देखें। चार लाख पंद्रह हजार छात्रों का विश्वास है, चार लाख पंद्रह हजार। वो सभी आपके ही बीमारी से मारे हुए हैं, जो बीमारी आपको है वही उनको भी है। क्योंकि हमारी क्लास पे ये बच्चे नहीं, बच्चे वाले देखते हैं, इसको बच्चे नहीं देखते, बच्चे वाले देखते हैं। सभी कैंडिडेट सेशन को लाइक जरूर करें, दिल से लाइक करेंगे। हाँ चलिए, बच्चे नहीं, बच्चे वाले का मतलब समझ रहे हो? ऐसे लोग जो लाइफ में अंतिम बार किसी भी परीक्षा के लिए ट्राई कर रहे हैं। कुछ ऐसे भी यूपीएससी के कैंडिडेट हैं जिनको सीसेट की वजह से यूपीएससी में मुसीबत आ रही, वो उनके पास लास्ट अटेम्प्ट बचता है तो PVRstudy ज्वाइन कर रहे हैं। रिव्यू मैं दिखाऊँगा। आज का क्लास खत्म हुआ, किसी का कोई डाउट है तो आप कमेंट जरूर करें। हाँ, अगर आप सिर्फ एक मंथ में क्लास पूरा कंप्लीट मैथ सीखना चाहते हैं तो हमारी प्रीमियम क्लास ले सकते हैं PVRstudy एप्लीकेशन डाउनलोड करके। और अगर आप सिर्फ यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है, यूट्यूब पर भी आप सीख सकते हैं। ये ओनली वन मंथ, इसमें जो आपको हम कोर्स देते हैं उसकी वैलिडिटी पूरे तीन महीने होती है, ठीक है, पूरे थ्री मंथ होती है। इस समय आपको एक ऑफर मिल रहा है, स्पेशली स्पेशली एक ऑफर मिल रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारे ऑफर बच्चों के लिए मिलते हैं और जो आप लोग सहयोग करते हैं उससे हम आप लोगों की टीम को बड़ा कर रहे हैं कि जिससे आपके लिए बेहतर से बेहतर कर सकें।
इस समय एक प्लान चल रहा है आप लोगों के लिए ओनली सेवन नाइन नाइन में, पूरे ट्वेल्व मंथ, पूरे एक साल के लिए आप इस प्रीमियम क्लास को ले सकते हैं, पूरे साल भर के लिए सेवन नाइन नाइन में। इसके अलावा आप टू नाइन नाइन में फोर्टी फाइव डे के लिए ले सकते हैं।